हम हलो नमस्तों मैं अमित सेंग आपको reservation अगर आप जनरिल कैटेगरी से हैं तो आप reservation से बहुत दुखी है और अगर आप स्ट से हैं तो आपको reservation अच्छा लगते हैं बेसिकली जो डिप्राइव्ड समाज है जो पिछड़ा वर्ग है उसको रिजर्वेशन की बहुत जरुवत है ताकि वो उपर आए लेकिन जो ऊपर आ चुका है जिसको आप रिजर्वेशन की जरुवत नहीं है उससे अप रिजर्वेशन चीन लेनी चाहिए क्योंकि अब उसको जरुवत है नहीं तो अभी जो दौर चल रहा है यह रिजर्वेशन का दौर चल रहा है ऐसा कभी नहीं आएगा कि पॉलिटिकल पार्टी जो हैं वो रिजर्वेशन खत्म करेंगी अगर आप ऐसा सपना देख रहे हैं तो आप गलत है और ऐसा होने वाला ह है नहीं इसका एक बहुत बड़ा एक्जामपल कुछ दिनों पहले पंजाब और हर्याना हाई कोट के सामने आये था 2021 में हर्याना सरकार ने एक बिल पास किया था जिसके अनुसार हर प्राइवेट सेक्टर में जहां पे तीस हजार से कम की नौकरी है वहां पे 75% सीट रिज 70% वहां के लोगों को नौकरी मिलना चाहिए तो आप सोचें कि मतलब कंसिटूशन कह रहा है कि एक इन्सान भारत में जहां चाहे वहां रह सकता है जो चाहे वह वह बैपार कर सकता है अभी तक सरकारी नौकरियों सरकारी कॉलेज सरकारी कोटे में रिजर्वेशन चल रहा आधा लेकिन हर्याना सरकार सोच रही थी कि बहूत बढ़िया मतलब महाराष्ट शाता है कि महाराश्ट में काम करें बिहार चाहता है कि श्यांट्स बंगाल के लोग बंगाल में काम आए तो यह कहीं न कहीं प्राइवेट सेक्टर में भी रेस्ट्रिक्शन लाना चाहते हैं तो इससे नुकसान यह है कि भया यह कंस्टिट्यूशनल फ्रीडम दे रखा है जो राइट टू ट्रेड है यह तो डिप्राइब हो रहा है कैसे एक इंसान किसी राजे में जाके काम कर सकता है अगर किसी राजे में कोई वै इस बनाते हैं कि आप प्राइवेट सेक्टर में भी सोचो 75 परसेंट रिजरवेशन रखना चाहते हो तो यह 75 परसेंट रिजरवेशन से आप सिर्फ उनको मतलब वह क्या कर रहे हो एक सेक्ट का वोड चाहते हो तो आपको लगता है कि यह सरकार कभी चाहेगी कि रिजरवे कि माहरास्ट में माराथी जो हैं वो भीहारी को भागार हैं बंगाल में कुछ नएने पार्टी आई हैं यह पार्टी यह कह रही है कि बंगाल बंगालियों का तो जो लोग जो constitution से जो देश चल रहा है इसका तो कुड़े में उठा के फेक दिया जाए तो बंगाल अगर वॉगर बंगाली हो आधिकार नहीं और कोई सम्मान नहीं पुटकर नहीं मिलेगा को चाहाब आप सरत देखें तो पंजाब तर दयाना कोड ने कहा कि यह जो policy यह बिल लाया गया है कि 75% हर्याना के लोगों को ही रिजर्वेशन मिलेगी प्राइवेट सेक्टर्स में यह अनफेर है अनकंसिट्यूशनल है और इसे रिजेक्ट कर दिया जिसको वहां के डिप्यूटी सीम जो है दुश्यंत मिस्टर दुश्यंत उन्होंने कहा है कि वह इसको चैलेंज भ मतलब अगर एक वर्ग को अगर आप रिजर्वेशन देंगे दूसरा वर्ग डिप्राइवड होगा तो समानता समाज में कभी आने वाली नहीं है और अगर आप प्राइवेट वर्ग भी ऐसा ही करेंगे तो फिर बचता क्या है फिर जो लोग पीछे छूट जाएंगे उनक का सोशन छोड़किया और कुछ होने वाला नहीं है भनने वाला